हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप? आज हम आपके साथ gehun ke aate se bani बहुत ही मज़ेदार और स्वादिष्ट नाश्ते की रेसिपी शेयर करेंगे, जिसे हम सिर्फ 10 मिनट में बनाकर तैयार करेंगे और इसके लिए आपको पहले से कोई भी तैयारी नहीं करनी है। चलिए तो फटाफट से बनाना शुरू करते हैं। तो यहाँ पर हमने आधा कप गेहूं का आटा लिया है, वही नॉर्मल आटा है जिससे हम रोटियाँ बनाते हैं। बाइंडिंग के लिए इसमें दो चम्मच हम बेसन डालेंगे, इससे नाश्ते में टेस्ट भी बढ़िया आएगा और बाइंडिंग भी हमारे नाश्ते को मिलेगी। तो दोनों को अच्छे से पहले हम मिक्स कर लेते हैं और अब इसमें थोड़ा-थोड़ा करते हुए पानी डालेंगे। तो एक साथ ज़्यादा पानी मत डालिएगा, नहीं तो गेहूं के आटे में लम्प्स पड़ जाएंगे। तो अच्छे से पहले मिक्स कर लेते हैं और उसके बाद बाकी का पानी डालकर एक बार और अच्छे से मिक्स करेंगे। तो टोटल यहाँ पर हमने एक कप पानी डाला है। तो जिस कप से गेहूं का आटा हमने आधा कप लिया था, उसी कप से एक कप हमने यहाँ पर पानी डाला है। तो ये नाश्ते का बैटर बनकर तैयार है। तो चलिए अब इसे पाँच मिनट के लिए हम रेस्ट पर रख देते हैं, तब तक हम नाश्ते की दूसरी तैयारी कर लेते हैं। तो यहाँ पर हमने एक बड़े साइज का कच्चा आलू लिया है और इसको छीलकर पानी में डाल दिया था, जिससे ये काला ना पड़े। तो अब इसे हम ग्रेट करेंगे। तो एक बर्तन में हमने पानी ले लिया है और ये जो बड़े वाले छेद होते हैं ना, उससे ही हम आलू को ग्रेट करेंगे और इसे लंबा ही ग्रेट करेंगे, जिससे जो हमें आलू के लच्छे मिलेंगे ना, वो लंबे लंबे मिलेंगे। तो चलिए फटाफट से पहले इसे हम ग्रेट कर लेते हैं। तो आलू जो भी आप लीजिएगा ना, बड़ा ही लीजिएगा। तो ये देखिए आलू के जो लच्छे हैं ना, वो थोड़े मोटे भी हैं और लंबे भी हैं। तो ये देखिए हमने पूरा आलू ग्रेट कर लिया है। तो आलू में बहुत सारा स्टार्च होता है, तो इसे दो से तीन बार अच्छे से हम साफ़ कर लेंगे और उसके बाद यहाँ पर हमने आलू का पानी निकाल दिया है, ये देखिए। तो अब इसको हमें थोड़ा सा सुखाना है। तो यहाँ पर हमने एक किचन टॉवल ली है, उस पर आलू के लच्छों को हम डाल देंगे। तो हल्का सा निचोड़ते हुए डालिएगा, जिससे आलू का सारा पानी निकल जाए। और अब इसे हम टॉवल से पोंछ देंगे, ये देखिए इस तरह से। और इसे इसी में लपेट कर हम पाँच मिनट के लिए रख देंगे, जिससे आलू में जो भी एक्स्ट्रा पानी होगा ना, वो निकल जाएगा। तो चलिए पाँच मिनट के लिए इसे हम इसी तरह से छोड़ देते हैं और अब अपने नाश्ते के बैटर को भी देख लेते हैं। तो ये देखिए कितना स्मूथ हमारा नाश्ते का बैटर बना है, ये देखिए। तो अब इसमें हम कुछ मसाले डालेंगे। तो कलर के लिए चौथाई चम्मच हमने हल्दी पाउडर डाला है और चौथाई चम्मच लाल मिर्च पाउडर, आधी चम्मच इसमें हम जीरा डाल देते हैं। तो हमने छोटी वाली चम्मच से ये मसाले डाले हैं। और फ्लेवर के लिए यहाँ पर एक पाउच हम मैगी मसाला का डाल देते हैं, इससे नाश्ते में बहुत बढ़िया टेस्ट आएगा। आप इसकी जगह पाव भाजी मसाला या सांभर मसाला भी डाल सकते हैं।
और अब इसमें नमक डालेंगे तो नमक कम ही डालेंगे क्योंकि मैगी मसाला में भी नमक होता है। तो आधी छोटी चम्मच हमने नमक डाल दिया है। अब यहाँ पर हम एक छोटा प्याज बारीक चॉप करके डाल देंगे, साथ में एक कटी हुई हरी मिर्च भी डाल देते हैं और आधा इंच अदरक का टुकड़ा है जिसे हमने ग्रेट कर लिया है, इसको डाल देंगे और कटा हुआ हरा धनिया डालकर सभी को अच्छे से हम मिक्स कर लेंगे। तो ये देखिए अब बैटर जो है ना ये हमारा थोड़ा सा गाढ़ा लग रहा है, तो इसमें थोड़ा सा पानी हम और डाल देते हैं। तो यहाँ पर चार से पाँच चम्मच पानी हमने और डाल दिया है और एक बार वापस से इसे अच्छे से मिक्स कर देंगे। तो ये देखिए बैटर तैयार है। तो हम आपको दिखा रहे हैं, ये देखिए इस तरह से ये होना चाहिए, ना ज़्यादा पतला और ना ज़्यादा गाढ़ा। तो जिस कप से हमने गेहूं का आटा लिया था उसी कप से पूरा एक कप इसमें पानी लग गया है। और आलू के लच्छों को रखे भी पाँच मिनट हो गए हैं। तो ये देखिए आलूओं का सारा पानी सूख गया है और आलू बिल्कुल ड्राई हो गए हैं। तो चलिए अब फटाफट से नाश्ता बनाना शुरू करते हैं। तो यहाँ पर हमने डोसे वाला तवा लिया है, इस पर एक चम्मच हम तेल डालेंगे और तेल को पूरे तवे पर अच्छे से हम फैला लेते हैं, ये देखिए इस तरह से। और अब हम नाश्ता बनाते हैं। तो एक बड़ा चम्मच भरकर हम नाश्ते का बैटर लेंगे और इसे हम तवे पर डाल देंगे। तो बिल्कुल भी इसे फैलाने की ज़रूरत नहीं है, ये अपने आप शेप ले लेगा। तो तवे पर जितना नाश्ता आता है ना उतना नाश्ता हम बना देंगे। तो एक एक चम्मच भरकर हमने नाश्ते का बैटर डाल दिया है। और अब इसके ऊपर जो हमने आलू के लच्छे तैयार किए थे ना उनको हम डाल देंगे। तो पूरे नाश्ते पर अच्छे से आलू के लच्छों को हम फैला देंगे। अभी बैटर गीला है तो आलू के लच्छे नाश्ते में अच्छे से चिपक जाएंगे। तो चलिए फटाफट से तीनों ही नाश्ते पर हमने आलू के लच्छों को अच्छे से ये देखिए लगा दिया है। और नाश्ता देखने में अच्छा लगे तो ऊपर से थोड़ी सी इस पर हम चिली फ्लेक्स लगा देते हैं और थोड़ा सा इस पर सफ़ेद वाला तिल भी हम छिड़क देंगे। और अब इसे ढकने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है, बस से एक से डेढ़ मिनट के लिए इसे खुले पकने देंगे। तो हल्का सा स्पैचुला से दबा देते हैं जिससे ये आलू के लच्छे हमारे नाश्ते पर अच्छे से चिपक जाए। तो ये देखिए बिल्कुल भी ये तवे पर चिपके नहीं है। तो तकरीबन डेढ़ मिनट हो चुका है, तो अब इसको हम पलट देते। तो ये देखिए कितना बढ़िया नाश्ते पे कलर आया है और ये बहुत ही ज़्यादा क्रिस्पी बना है क्योंकि इसे ना हमने गेहूं के आटे से बनाया है। तो चलिए तीनों नाश्तों के पीसों को हम पलट देते हैं और दूसरी साइड से भी इसे एक मिनट के लिए इसे हम सेक लेंगे। तो हल्का सा इसे दबाते जाएंगे जिससे ये जल्दी से क्रिस्पी हो जाएंगे। तो पलट कर हम आपको दिखाते हैं। तो ये देखिए दूसरी साइड से भी बहुत अच्छे से ये नाश्ता सिक चुका है। तो चलिए अब इसको हम निकाल लेते हैं।
तो देखा आपने फ्रेंड्स, घर की सिर्फ दो चीज़ों से ही ये मज़ेदार सा कुरकुरा नाश्ता 10 मिनट में बनकर तैयार हो गया। तो बाकी का जो नाश्ता है वो भी बिल्कुल इसी तरह से हम बना लेंगे। तो फ्रेंड्स, आपको ये रेसिपी कैसी लगी कमेंट करके हमें ज़रूर बताइएगा और रेसिपी अच्छी लगे ना तो उसे लाइक और शेयर भी कर दीजिएगा। चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलिएगा। तो ये लीजिए हमारा सारा नाश्ता बनकर तैयार हो गया है और ये देखने में जितना अच्छा लग रहा है ना, खाने में ये उससे कहीं ज़्यादा tasty है। आज इसे हमने हरी धनिया की चटनी के साथ सर्व किया है। आप इसे सुबह ब्रेकफास्ट में या फिर जब भी हल्की फुल्की भूख हो तो सिर्फ 10 मिनट में घर के ही सामान से बनाकर तैयार कर सकते हैं। आपके घर में ये सभी को बहुत ही ज़्यादा पसंद आएगा। उम्मीद है आपको ये रेसिपी ज़रूर पसंद आई होगी। तो कैसी लगी आपको आज की हमारी झटपट से बन जाने वाले गेहूं के आटे और आलू से बनी ये रेसिपी कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। और यदि आपको ये रेसिपी अच्छी लगे तो प्लीज़ उसे लाइक और शेयर भी करें। चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। ऐसी ही नई रेसिपी के साथ नेक्स्ट वीडियो में हम आपसे फिर मिलेंगे। Thank you.